तीन राज्यों में साल के अंत में होने वाले विधान सबा चुनाव पूर्व एक सर्वे ने मोदी और बीजेपी की चिंता बढ़ा दी है इस सर्वे के अनुसार MP और 36 गड़ में बीजेपी को बड़ा जटका लग सकता है इन दोनों राज्यों में अभी बीजेपी की सरकार है वो भी लगातार 15 साल से सत्ता पर काबिज हैं ऐसे में बीजेपी के हाथ से अगर सत्ता निकल जाती है तो आने वाले 2019 के लोग सबा चुनाव में मोदी की राहा बहुत कठिन हो सकती है लेकिन सर्वे में पीएम पद के लिए मोदी जनता की पहली पसंद हैं एमपी में 54 फीजदी और 36 गड़ के 56 फीजदी लोग मोदी को फिर से पीएम के रूप में देखना चाहते हैं राहुल गांधी को 25 और 21 फीजदी लोग पसंद करते हैं चुनावपूर सर्वे में कॉंग्रेस को बढ़हत बीज़ेपी के हाथ से दो राज्यों से निकल सकती है सत्ता एमपी 36 गड़ में कॉंग्रेस को बढ़हत मिल रही है तो बीज़ेपी पिछड़ रही है MP में बीजेपी को 46 फीजदी, कॉंग्रेस को 49 फीजदी और अन्य को 15 फीजदी मिल सकते हैं वोट 36 गड़ में बीजेपी को 46 फीजदी, कॉंग्रेस को 36 फीजदी और अन्य को 18 फीजदी मिल सकते हैं वोट MP में 230 सीटों में से कॉंग्रेस को 117, BJP को 106 और अन्य को 7 सीटे मिल रही है 36 गड़ में 90 सीटों में से BJP को 33, कॉंग्रेस को 54 और अन्य को 3 सीटे मिलती देख रही है